Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है environmental management chapter number nine. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है कि हमने ये जो चैप्टर है हमारा environmental Management, इसके पहले हमारा दो लेक्चर कंप्लीट किया हुआ था दोस्तों। एंड उसमें अगर हम बात करें तो उसमें हमने कंप्लीट किया था। सबसे पहले तो आपको मैंने बताया था कि क्या होता है वेदर एंड क्लाइमेट, ये दो चीज़ मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था। एंड उसके बाद हमने देखा था सेकंड लेक्चर में मीटरोलॉजी डिपार्टमेंट क्या होता है, कैसे काम करता है, एंड इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में ईच एंड एवरी पॉइंट जो है डिटेल में हमने देखा हुआ था। तो आज हमारा क्या है दोस्तों, इस पर्टिकुलर चैप्टर का हमारा तीसरा लेक्चर है। तो हम बात करने वाले हमारे कुछ बेहतरीन टॉपिक्स की, जिसका नाम है यहाँ पे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट होता क्या है, सबसे पहली बात नाम से आपको पता चला चलना चाहिए कि क्या होता है कि एक वेस्ट होता है, एक टाइप का वेस्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं सॉलिड वेस्ट। अब सॉलिड वेस्ट क्या हो सकता है दोस्तों, बहुत सारे ऐसे वेस्ट होते हैं दुनिया में जो हम इंसान या फिर जानवर तो क्रिएट नहीं करते। नॉर्मली वेस्ट अगर बात किया जाए, हम इंसान जो है अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं और जब इस्तेमाल करके हो जाता है उसका कुछ काम नहीं होता है तो हम उसको फेंक देते हैं। That comes under the solid waste. तो सॉलिड वेस्ट बहुत सारे तरीके से हो सकते हैं। अगर हम बात किया जाए तो हम ह्यूमंस जो होते हैं बहुत सारे अपने वेस्ट जो है डे टू डे लाइफ में क्रिएट करते हैं। चाहे हम बात करें हमारे घर से क्रिएट करें, किचन के थ्रू क्रिएट करें, चाहे इंडस्ट्रीज के से क्रिएट करें, चाहे ऑफिस से क्रिएट करें, हर जगह स्कूल कॉलेजेस इवन हर जगह आप देखोगे रेलवे प्लेटफॉर्म, हर जगह हम लोग क्या करते हैं, कोई ना कोई वेस्ट क्रिएट करते हैं। तो जो सॉलिड होता है यानी कि जो कड़क होता है, ऐसे टाइप के वेस्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, सॉलिड वेस्ट। और ये जो वेस्ट होता है ये मोस्टली क्रिएट किया जाता है हमारा जो डे टू डे लाइफ हम लोग एक्टिविटीज जो करते हैं, डेली एक्टिविटीज जो करते हैं ना, यहीं से क्रिएट होता है। तो कुछ एग्जाम्पल्स हम मेंशन कर सकते हैं कि सॉलिड वेस्ट कौन कौन से हो सकते हैं। जो हमारे घर से कचरा निकलता है, हाउस होल्ड, जैसे कि पेपर्स हो गए, ये सभी चीज़ हो गए हमारे हाउस होल्ड होते हैं। ऑफिस वेस्ट निकलते हैं, ये सब भी सॉलिड वेस्ट में आगे। Chemical waste, industrial waste and biomedical waste. तो these are the some examples which we can consider as the solid waste. अब हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे कि ये सॉलिड वेस्ट तो आपको चलो ठीक है समझ में आ गया, लेकिन अब हम बात करेंगे कि क्या इसके कुछ गुण होते हैं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो नॉर्मली अगर हम बोले तो हम जो है अगर ये जो वेस्ट मटेरियल जो है इसको अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं ना दोस्तों, तो हम जो है इस वेस्ट से ना बहुत सी वैल्यूएबल चीज़ें बना सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि कचरे से भी हम फ्यूल बना सकते हैं, सोर्स ऑफ एनर्जी बना सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा there are various types of scientist जिन्होंने ये करके दिखाया है दोस्तों। एंड सूखा कचरा, गीला कचरा, कौन से भी टाइप के वेस्ट को यूज करके उन्होंने कुछ ना कुछ इथेनॉल बना लिया या फिर कुछ ऐसा फ्यूल बना लिया जिससे आप कुछ ना कुछ काम कर सकते हो। तो यानी कि आप जो वेस्ट मटेरियल होता है अगर उसको प्रॉपरली यूज किया जाए तो आप क्या बना सकते हो, एक सोर्स ऑफ एनर्जी बना सकते हो। फिर जो वेस्ट मटेरियल होता है अगर उसको प्रॉपरली डिस्पोज किया जाए तो हमारा जो आसपास का माहौल है, एनवायरनमेंट जो है, हमारा इकोसिस्टम है, वो क्या कर सकता है, क्लीन हो सकता है, जिससे हमारा क्लीनलीनेस जो होता है, साफ सफाई जो है मेंटेन हो सकता है प्रॉपर तरीके से। एंड करंटली अगर बात करें जो सॉलिड वेस्ट होता है ये बहुत ज्यादा क्या है, सीरियस प्रॉब्लम है, क्योंकि इसके वजह से क्या होता है, एक तरीके से एयर पॉल्यूशन क्रिएट होता है, वाटर पॉल्यूशन क्रिएट होता है और सॉइल पॉल्यूशन, यानी कि तीनों टाइप जो मेन टाइप के जो पॉल्यूशन होते हैं हमारे सॉलिड Air, water and soil pollution, ये तीनों टाइप के पॉल्यूशन सॉलिड वेस्ट की वजह से होता है, ठीक है। सॉलिड वेस्ट को आप जलाओगे तो धुआं निकलेगा तो इसके से एयर पॉल्यूशन हो सकता है। सॉलिड वेस्ट जो है पानी में जाएगा, वहाँ पे डिजोल्व होने के बाद एक्वेटिक एनिमल्स को परेशान कर सकता है, जिससे हमारा वाटर पॉल्यूशन, पानी गंदा हो सकता है, वाटर पॉल्यूशन होगा। एंड जमीन पे जाएगा तो उसका फर्टिलिटी को कम कर देगा, यानी कि सॉइल पॉल्यूशन भी हो सकता है। तो there are various types of problem which occurs because of this solid waste. And ये जो सॉलिड वेस्ट है एक सबसे सीरियस प्रॉब्लम हमारे नेचर में पहुंचाता है, यानी कि हमारा जो नेचर है, हमारा एनवायरमेंट जो है, एटमॉस्फेयर है, वो खराब हो रहा है, हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ भी खराब हो रहा है, क्योंकि अगर हमारा कंट्री ही सुरक्षित नहीं रहेगा और बहुत सारे इन्वायरमेंट रिलेटेड प्रॉब्लम रहेंगे तो हमारा इकोनॉमी जो होगा कंट्री का वो ग्रो नहीं कर पाएगा, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन होने लगेगा, धीरे धीरे हमारा अर्थ जो है ऐसे ही खत्म हो जाएगा। प्लास्टिक, आप इमेजिन करो दुनिया में कितने सारे प्लास्टिक है, इसके लिए तो प्लास्टिक बैन किया गया है। आप सोचो थोड़ा सा कि प्लास्टिक बैन करने का रीज़न क्या था, क्योंकि हर छोटे से छोटा चीज़ आप खरीदते थे तो आपको एक प्लास्टिक बैग में डाल के, एक थैली में डाल के दे दिया जाता था। एंड वो थैली किधर जाता था दोस्तों, थैली जो है वो डिग्रेड नहीं होता है, उसको डिग्रेड होने में सालों लाखों साल लग जाते दोस्तों, नहीं होता है, हम आपको आगे बताएंगे दोस्तों। लेकिन आप सोचो अगर वो हर इंसान, 130 करोड़ सिर्फ इंडिया में ही पॉपुलेशन है और 130 करोड़ में से अगर 100 करोड़ लोग ने भी थैली यूज़ किया रहेगा और वो थैली को कहीं ना कहीं फेंकेगा तो सोचो कितना कूड़ा कचरा जमा हो जाएगा एंड वो हमारा अर्थ को कितना नुकसान पहुंचाएगा, जिसकी वजह से हमारी हेल्थ भी खराब हो सकती है। ह्यूमन बींग्स जो सबसे इंपॉर्टेंट एनिमल है, यानी कि इस पृथ्वी के ऊपर ह्यूमन बींग्स जो है, प्लांट्स भी है, लेकिन ह्यूमन बींग्स भी बहुत उतने ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमसे ही जीवन है दोस्तों। हम अगर देखा जाए तो अपने लिए करते हैं, ये पढ़ाई क्यों कर रहे हैं दोस्तों, ह्यूमन से इसके लिए कर रहे हैं, तो हमारा हेल्थ भी इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सभी चीज़ किसके ऊपर डिपेंड करता है, सॉलिड वेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है, और उसको मैनेज करना भी आना चाहिए। अब यहाँ पे चर्चा करेंगे दोस्तों कौन कौन से टाइप के सॉलिड वेस्ट होते हैं एंड कौन कौन से तरीके से यहाँ पे सोर्स आते हैं, यानी कि टाइप्स ऑफ वेस्ट पढ़ेंगे एंड उसके क्या क्या सोर्सेस है, मतलब क्या क्या तरीके से जो वेस्ट है वो क्रिएट हो रहा है। तो there are various types of solid waste. अगर हम बात करेंगे various types of solid waste में सबसे पहला जो वेस्ट है वो है डोमेस्टिक वेस्ट। तो डोमेस्टिक वेस्ट क्या होता है, जो हमारे घर से नॉर्मली कचरा आता है, that is the consider as a domestic waste. जैसे कि पेपर्स हो गए, प्लास्टिक पेपर्स हो गए, प्लास्टिक बैग्स हो गए, थैली जिसको बोलते हैं, वेजिटेबल्स के कचरे, फिर जो वेजिटेबल्स के छिलके वगैरह आप डालते हो, फ्रूट्स के छिलके आ गए, फिर आपका खाना जो बच जाता है, फूड वेस्ट हो जाता है, ये सभी चीज़ मिला मिला जुला के आपके घर से जो निकलने वाला कचरा है उसको हम लोग बोलते हैं डोमेस्टिक वेस्ट। सेकंड बात करेंगे इंडस्ट्रियल वेस्ट की। तो इंडस्ट्रियल वेस्ट क्या होता है, नॉर्मली अगर बात करें जो कचरा इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज वगैरह से निकलता है उसको हम लोग इंडस्ट्रियल वेस्ट बोलते हैं। जैसे कि कुछ केमिकल फैक्ट्री है तो उसमें से पिगमेंट्स निकलते हैं, स्लज निकलते हैं, यानी कि एक तरीके से केमिकल का मिक्सचर होता है जो कि वो लोग कहीं पर भी रिलीज कर देते हैं ताकि वो चीज़ निकल जाए। फिर राख होता है, ऐश बोलते हैं, मेटल्स हो गया, मेटल्स के टुकड़े, केमिकल्स, रेडियो एक्टिव वेस्ट, ये सभी चीज़ आ जाते हैं हमारे इंडस्ट्रियल वेस्ट के अंदर। फिर होता है फार्म वेस्ट। फार्म वेस्ट मतलब आप एग्रीकल्चर करते हो, खेती करते हो, गार्डन का वेस्ट होता है, फार्म वेस्ट होता है, ये सभी चीज़ इसमें आ जाता है। जैसे कि कुछ सूखे पत्तियां हो जाती है, लीव्स, फ्लावर, ब्रांचेस हो गए, ट्री से टूट के गिरते हैं। फिर खेती में जो क्रॉप्स होते हैं जो बच जाते हैं उसके स्ट्रॉ होते हैं, जैसे कि धान जो होता है, चावल का जो खेती होता है उसमें जो स्ट्रॉ, जो घास रह जाती है उसको छोड़ देते हैं लोग वैसे और जला देते हैं नॉर्मली। तो ये सब क्या एक तरीके से वेस्ट है। फिर एनिमल का यूरिन हो गया, डंग हो गया, पेस्टिसाइड्स हो गया, these are the some example which comes under the farm waste. Clear है। फिर आता है अगला ई वेस्ट। ई वेस्ट का मतलब होता है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, यानी कि जितने भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स होते हैं अगर खराब हो जाता है दोस्तों तो हम लोग क्या करते हैं उसको या तो भंगार में बेच देते हैं, लेकिन भंगार में अगर नहीं बेच पाते हैं तो हम लोग उसको कहीं ना कहीं ऐसे कूड़े कचरे में फेंक के आ जाते हैं जहाँ पर भी कचरा अक्सर फेंका जाता है। तो ई वेस्ट में आपके जितने भी खराब टेलीविजन सेट्स हो गए, सेलफोन्स हो गए, म्यूजिक सिस्टम हो गए, कंप्यूटर्स हो गए, ये सभी चीज़ इसके अंदर आ जाते हैं जो कि हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट ना जल्दी डिकम्पोज नहीं होते। आपने देखा होगा कि अगर आपने गलती से एक छोटा मोटा कबाड़ लाइक आपके घर में कंप्यूटर या फिर कुछ टीवी का सेट्स वगैरह ख़राब हो जाता है और आप लोग उसको कूड़ेदान में जाके फेंक के आ जाओ, यहाँ पे जहाँ पे आप कचरा फेंकते हो वहाँ पे फेंक के आ जाओ, और साल भर के बाद भी आप देखोगे ना अगर किसी ने उसको उठाया नहीं होगा तो वो वैसे का वैसे ही पड़ा होगा, यानी कि वो डिकम्पोज या फिर डिग्रेड नहीं होता है, इतना याद रखो। फिर उसके बाद आता है आपका कहाँ गया हमारा, ओके वो स्लाइड यहाँ पे चला गया, आप देख सकते हो यहाँ पे, ओके स्लाइड वापस आ गया हमारा। तो ई वेस्ट हमारा कंप्लीट हुआ। अभी आते हैं हम लोग हॉस्पिटल वेस्ट पे। तो हॉस्पिटल वेस्ट को हम लोग बायोमेडिकल वेस्ट भी बोलते हैं दोस्तों। तो इसमें क्या होता है, जितने भी हॉस्पिटल से यूज़ होने वाले जो चीज़ें होती है उसको कचरे में फेंक दिया जाता है, क्योंकि एक बार वो यूज़ हो गई तो दोबारा किसी काम के नहीं आएगी। जैसे कि यूज्ड बैंडेज हो गए, बैंडेज से एक बार चोट लग गई, फिर ड्रेसिंग्स जो होते हैं नॉर्मली आपके जो पट्टी बांधा जाता है आपको, ग्लोव्स हो जाते हैं यूज़ किया हुआ, needles, syringes, saline bottle, medicine, test tubes, body part, ठीक है ना, इवन बॉडी पार्ट कुछ ऑपरेशन वगैरह होता है, बॉडी का पार्ट होता है, टिश्यूज होते हैं, ब्लड होता है, खून वगैरह, ये सभी चीज़ को फेंक दिया जाता है एज ए हॉस्पिटल वेस्ट या फिर बायोमेडिकल वेस्ट, और ये भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाता है। फिर बात करें सिटी वेस्ट, जिसको अर्बन वेस्ट भी बोलते हैं दोस्तों। तो जितने भी वेस्ट होते हैं इंडस्ट्रीज़ में से, ठीक है ना, इंडस्ट्रीज़ में से आ गया, फिर लार्ज कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंट होते हैं, ऑफिसेस होते हैं, बिल्डिंग्स होते हैं, ये सब जगह से जहाँ पे आते हैं, जिसमें कैरी बैग्स आ गए आपके, प्लास्टिक बैग्स, ग्लास आ गए, मेटल पीसेस आ गए, रॉड्स, थ्रेड, रबर, पेपर, ये सभी चीज़ को कंसिडर किया जाता है हमारे सिटी वेस्ट के अंदर। फिर आ जाता है हमारा रेडियो एक्टिव वेस्ट। तो रेडियो एक्टिव मटेरियल्स जो होते हैं, जैसे कि आपको पता है एटम बम बनाने के लिए, न्यूक्लियर बम बनाने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, ये सभी चीज़ में न्यूक्लियर एटम, न्यूक्लियर एलिमेंट्स का इस्तेमाल होता है। तो जैसे कि स्ट्रॉन्टियम 10, सेरियम 141, बेरियम 140, ठीक है ना, फिर हैवी वाटर, ये सभी चीज़ जो है इसका इस्तेमाल होता है और ये सभी चीज़ रेडियो एक्टिव वेस्ट में कंसिडर किया जाता है। And last but not the least आपका होता है माइनिंग वेस्ट। तो माइनिंग वेस्ट यानी कि जब भी हम लोग कुछ खुदाई करते हैं, कुछ चीज़ को निकालने के लिए, पहाड़ खोदे जाते हैं, जमीन के अंदर से खोदे जाते हैं, कोयला निकालने के लिए किए जाते हैं, ये सभी चीज़ में जो हैवी मेटल्स होते हैं जैसे कि लीड, आर्सेनिक, कैडमियम, ये सब जो होते हैं ना, ये माइनिंग के दौरान से निकाला जाता है, जिसके वजह से ये माइनिंग वेस्ट जो है क्रिएट होता है। तो क्लियर है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये टाइप का जो वेस्ट है आपको ये भी बहुत ही अच्छे से एंड आसानी से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो हमारा जो अगला टॉपिक है, दो और मेन टाइप के वेस्ट होते हैं। इतना सारा टाइप के वेस्ट तो आपने पढ़ लिया, लेकिन इसके अलावा भी दो मेन कैटेगरीज होते हैं हमारे वेस्ट के टाइप के। एक टाइप का वेस्ट है हमारा बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, दूसरा होता है नॉन बायोडिग्रेडेबल। नाम से ही आपको पता चल जाएगा दोस्तों, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट एक ऐसा टाइप का वेस्ट होता है जो कि ईजिली डिग्रेड हो जाता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा। अगर कोई भी टाइप का वेस्ट अगर प्रॉपरली इजीली डिग्रेडेड हो जाता है, यानी कि डिकम्पोज हो जाता है, उसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म सड़ा के खत्म कर देते हैं, तो ऐसे टाइप के वेस्ट को हम लोग बोलते हैं बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। ये चीज़ आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है एंड बहुत ईजी कंसेप्ट है इसका, ठीक है ना। जिस टाइप के वेस्ट को माइक्रो ऑर्गेनिज्म खा के सड़ा के खत्म कर देंगे, वैनिश कर देंगे, डिकम्पोज एंड डिग्रेडेड प्रॉपरली हो जाएगा, तो वो हमारा रहेगा बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, फ्रूट्स हो गए, फूड हो गए, वेजिटेबल्स हो गए, बहुत सारी चीज़ें बच जाती है ना, बचा हुआ खाना, ये सभी चीज़ हम फेंक देते हैं, लेकिन धीरे धीरे वो सड़ के खत्म हो जाता है, ठीक है ना, वो रहता नहीं है। तो ये सभी चीज़ बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होता है। और ये बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को it is also called as the wet solid waste, ठीक है ना। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, गीला सु गीला कचरा बोलते हैं। भले ये सॉलिड है, पानी ऐसा नहीं है लेकिन सॉलिड है, लेकिन ये गीला है, ठीक है ना। जैसे फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स हो गए, खाना हो गया, सब गीले के कैटेगरी में आते हैं, इसके लिए इसको वेट सॉलिड वेस्ट कहा जाता है, या फिर वेट गार्बेज यानी कि गीला कचरा भी बोला जाता है इसको। और वही हम बात करें अगला जो टाइप ऑफ वेस्ट है जो कि है नॉन बायोडिग्रेडेबल, नाम से ही पता चल जाता है नॉन बायोडिग्रेडेबल, यानी कि ये एक ऐसा टाइप का वेस्ट है जो ईजिली डिग्रेड नहीं हो पाता है माइक्रोब्स के द्वारा, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा ये जो है ईजिली डिग्रेड नहीं हो पाता, या तो होगा भी नहीं, ऐसा टाइप का वेस्ट होता है। यानी कि ये जो टाइप का वेस्ट होता है इसको बहुत ही लंबे समय की जरूरत पड़ती है कोई भी चीज़ को डिग्रेड करने के लिए। It requires very long time and बहुत सारे इसमें टेक्नोलॉजीज एंड टेक्निक्स का इस्तेमाल होता है ताकि इसको डिग्रेड किया जा सके। लेकिन फिर भी कुछ कुछ ऐसे टाइप के वेस्ट होते हैं जिसमें जिसके वजह से डिकम्पोज या फिर डिग्रेड नहीं कर पाते। एग्जाम्पल्स इसमें कौन कौन से आते हैं, आपके प्लास्टिक्स हो गए, जितने भी प्लास्टिक के मटेरियल होते हैं, प्लास्टिक के बैग्स हो गए जिसको हम लोग थैली बोलते हैं नॉर्मली, एंड प्लास्टिक से बनने वाली जितने भी चीज़ें होती है दोस्तों वो डिग्रेड जल्दी नहीं होते या फिर बहुत ही हार्डली होते हैं। कुछ मेटल्स के टुकड़े हो गए, मेटल्स का बना हुआ जो भी चीज़ होता है, फिर थर्माकोल हो गया, थर्माकोल के प्लेट्स वगैरह बनते हैं, खाने के लिए इस्तेमाल होता है ना। आपने देखा होगा कि शादी वगैरह में आपका देखा होगा वो थर्माकोल का प्लेट जिसमें हम खाना खाते हैं, ये सभी चीज़ क्या होता है थर्माकोल से बनता है, जो कि नॉन बायोडिग्रेडेबल के कैटेगरी में आते हैं। और ये जो नॉन बायोडिग्रेडेबल टाइप का वेस्ट होता है इसको बोलते हैं हम लोग ड्राई सॉलिड वेस्ट। मतलब non biodegradable waste are also called as the dry solid waste. क्यों? क्योंकि ये ड्राई है, सूखा है एकदम, तो ड्राई सॉलिड वेस्ट या फिर इसको बोलते हैं हम लोग ड्राई गार्बेज, ठीक है ना, सूखा कचरा। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक भी आपको बहुत ही ईजिली समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों इतना सारा चीज़ हमने पढ़ लिया कि क्या क्या होता है, कौन से कौन से टाइप के वेस्ट होते हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह भी होती है दोस्तों कि ये जो वेस्ट हमने पढ़ा, ये जो सॉलिड वेस्ट है, इसको हम लोग को अभी क्या करना है, कंट्रोल भी करना है, प्रिवेंट भी करना है, रोकना भी है। तो हमें पढ़ना है दोस्तों सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। लेकिन ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की जरूरत क्यों है, नेसेसिटी क्या है इसकी, क्यों जरूरत है हम लोग को कि हम हमारा जो सॉलिड वेस्ट है इसको मैनेज कर सके एंड कम से कम प्रोड्यूस करने की कोशिश करें, ना के बराबर प्रोड्यूस करने की कोशिश करें, जिससे हमारा एनवायरमेंट जो है क्लीन हो। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नेसेसिटी क्या है इसके लिए कि फॉर कंट्रोलिंग द पॉल्यूशन. अगर आप इसको कंट्रोल कर लोगे, सॉलिड वेस्ट को कंट्रोल कर लोगे, गीला कचरा सूखा कचरा नहीं प्रोड्यूस करोगे, तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि पॉल्यूशन नहीं होगा, उसके वजह से पॉल्यूशन बहुत हद तक कंट्रोल हो जाएगा और हमारा अर्थ जो है एकदम क्लीन रहेगा, जिसकी वजह से हमारी लाइफ भी बढ़ सकती है, प्लांट्स की लाइफ बढ़ सकती है और हम अच्छे से रह सकते हैं बीमारियों के बिना। फिर सेकंड पॉइंट ये है कि to use this waste as a source of fuel. अगर सॉलिड वेस्ट का प्रॉपर तरीके से यूज़ किया जाए तो हम इसके फ्यूल बना सकते हैं। जैसे मैंने स्टार्ट में बताया था कि जो सॉलिड वेस्ट होता है इससे हम लोग फ्यूल्स वगैरह, इथेनॉल वगैरह बना सकते हैं, जिसका इस्तेमाल एज ए फ्यूल कर सकते हैं हम लोग। फिर बात करें, इसका इस्तेमाल होता है सॉलिड वेस्ट क्यों जरूरी है कम करने के लिए, मैनेज करने के लिए क्यों जरूरी है, क्योंकि it is use to reduce the stress on natural resources. जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं इसका हम लोग क्या कर सकते हैं, स्ट्रेस कम कर सकते हैं, यानी कि कम से कम इस्तेमाल करेंगे हम लोग नेचुरल रिसोर्स का। फिर हमारा जो इकोलॉजिकल बैलेंस है, हमारा जो इन्वायरमेंटल एंड ऑर्गेनिजम्स एंड जितने भी हमारे एटमॉस्फेयर है, इसके बीच में एक बैलेंस जो होना चाहिए वो प्रॉपर तरीके से मेंटेन हो सके। फिर बात करें to maintain the health and quality of life of human and animal. हमारे ह्यूमन बींग्स हो गए, एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए, हर एक का यहाँ पे हेल्थ एंड क्वालिटी जो होता है लाइफ का, उसको प्रॉपर तरीके से मेंटेन कब किया जा सकता है, जब ये टाइप के जो वेस्ट है वो यहाँ पे कम से कम प्रोड्यूस होंगे या फिर ना के बराबर प्रोड्यूस होंगे, तब जाके हमारा हेल्थ और प्लांट्स का हेल्थ, एनिमल्स का हेल्थ प्रॉपर तरीके से फंक्शन कर सकता है और अच्छे से हम अपनी लाइफ जो है ज़्यादा लंबे समय तक जी सकते हैं। और वही बात करें लास्ट पॉइंट नेसेसिटी के लिए क्यों जरूरी है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट करना, क्योंकि अगर हम लोग ये सब करते हैं तो हम लोग इससे फर्टिलाइजर्स भी बना सकते हैं, यानी कि सॉलिड वेस्ट का हम लोग यूज़ करके फर्टिलाइजर्स बना सकते हैं। तो केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़ करने हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स के जो फर्टिलाइजर हम खेतों में डालते हैं ताकि हमारे क्रॉप्स अच्छे से प्रोड्यूस हो जाए, लेकिन वो यूज़ करने से हमारा सॉइल का फर्टिलिटी खराब होता है और क्रॉप्स में भी जहरीलापन आ सकता है, पॉइजनस हो सकता है। तो उसके बदले हम सॉलिड वेस्ट का ही यूज़ करके अगर नेचुरल तरीके से फर्टिलाइजर्स बना लें तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और हमारा पैसा भी बचेगा और इससे हमारी क्रॉप की क्वालिटी भी अच्छी इंप्रूव हो सकती है। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक भी आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब बात कर लेते हैं एक और टॉपिक है जो कि बहुत ही बेहतरीन टॉपिक माना जाता है हमारे इस चैप्टर के अंदर, जिसका नाम है दोस्तों seven principle of solid waste management. ठीक है ना। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का सात प्रिंसिपल क्या होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। सबसे पहला है रीयूज। अब रीयूज नाम से आपको पता चल जाएगा क्यों रीयूज करना है, कि अगर आप ऐसे मटेरियल्स यूज करते हो जो बार बार यूज किए जा सकते हैं तो आप क्यों नहीं रीयूज करें। जैसे कि आप एक समझ लो आपने पॉलीथीन यूज किया, यानी कि प्लास्टिक बैग यूज किया, लेकिन वो प्लास्टिक बैग जो यूज कर रहे हो, पॉलीथीन यूज कर रहे हो, थैली यूज कर रहे हो, उसको फेंको मत ना, उसको दोबारा यूज करो। आप कोई भी एक सामान लेके आए उसमें, तो वही थैली को वापस से जेब में डाल के रखो, अपने पर्स में डाल के रखो, एंड फिर से आप कुछ सामान खरीदने जाओगे तो उसको बोलो कि मुझे नया थैली नहीं चाहिए, मुझे यही थैली में दो, तो वही थैली आपका चलता रहेगा और कम से कम आप एक दो साल उसको ईजिली चला सकते हो अगर वो फटेगा नहीं। तो इससे क्या होता है, रीयूज आप कर सकते हो बहुत सारी चीज़ें रीयूज करने के लिए। फिर दूसरा है रिफ्यूज़, आपको सीधा सीधा कुछ चीज़ को मना कर देना है, ये हमारा दूसरा आर है, यानी कि रिफ्यूज़ कर देना है। कुछ ऐसी चीज़ होती है जो हार्मफुल होते हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए, तो आप उसको मना कर दोगे कि मैं ये यूज़ नहीं करूंगा। लेट सपोज आपने शपथ ले लिया कि मैं पॉलीथीन बैग यूज़ नहीं करूंगा, मुझे पेपर बैग चाहिए या फिर कपड़े का बैग चाहिए, तो आप सीधा सीधा क्या कर सकते हो, दुकानदार जब देगा कि मुझे मेरे पास ये थैली है ले लो आप, उसमें सामान डाल के दे देगा, तो आप बोल दोगे नहीं मुझे नहीं चाहिए ये, मुझे दूसरा थैली चाहिए, तो वो मजबूर हो जाएगा कि वो पॉलीथीन बैग ना खरीदे। एंड जैसे ही वो मजबूर हो जाएगा तो एक आदमी के साथ अगर होगा तो पूरे दुनिया में कितने लोग हैं सब ऐसा करेंगे, तो हर चीज़ को हम लोग रिफ्यूज़ कर सकते हैं, जिससे नौमत ही नहीं आएगी कि पॉलीथीन बना ही नहीं पाएगा कोई। उसके बाद रिसाइकल, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसको हम लोग रिसाइकल कर सकते हैं, जैसे कि पेपर्स हो गए, ग्लास हो गए, ये सभी चीज़ को हम लोग वापस से रिसाइकल कर सकते हैं। एक बार यूज़ कर लिया, फिर से रिसाइकल करके नया बना लिया एंड फिर से हम लोग इसको यूज़ कर पाएंगे। उसके बाद होता है रीथिंक। रीथिंक मतलब क्यों करना है आपको, क्योंकि क्या होता है ना, सबसे पहली बात आपको खुद सोचना पड़ेगा। आप दोबारा से सोचो कि आप क्या कर सकते हो, क्या नया टेक्निक इस्तेमाल कर सकते हो एंड किस तरह से आपका सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कर सकते हो, सॉलिड वेस्ट को रिड्यूस कर सकते हो। तो हमें वापस से सोचना, रीथिंक करना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद रिड्यूस करना, कोई भी चीज़ आप यूज़ कर रहे हो तो उसको सबसे पहले कम कर दो, कम से कम इस्तेमाल करो, पूरी कोशिश करो कि हम बहुत ही कम इस्तेमाल करें। एंड एक चीज़ है तो एक चीज़ को शेयर करो बाकी लोग में, अगर घर में एक लोग है तो बाकी लोग के साथ शेयर करो, तो आपका क्या होगा, ये एक इस्तेमाल जो है वो कम से कम होगा। एंड जो भी यूज़ होगा रिसोर्सेज का उसको रिस्ट्रिक्शन लगा दो ताकि कम से कम जो वेस्ट हो वो क्रिएट हो और ज़्यादा तरीके से वेस्ट ना हो, ठीक है। उसके बाद होता है रिसर्च। तो रिसर्च क्यों करना है, क्योंकि देखो नॉर्मली क्या होता है कि कुछ ऐसे अल्टरनेटिव सोर्स हमें बनाने पड़ेंगे अगर हम प्लास्टिक यूज़ नहीं करेंगे। लेट सपोज मैंने माना कि हम प्लास्टिक यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन उसके बदले में कुछ ऐसा मटेरियल चाहिए हमें जो हम लोग ऐसे प्लास्टिक का इस्तेमाल कर सके, ठीक है ना। अगर प्लास्टिक नहीं चाहिए तो प्लास्टिक के जैसा दिखने वाला, प्लास्टिक के जैसा मजबूत एंड प्लास्टिक जैसा कुछ चीज़ हम लोग को मिलना चाहिए, तभी जाके हम लोग कर सकेंगे और उसमें थैली में सामान ला सकते हैं, कुछ भी ला सकते हैं। तो उसके लिए हमें रिसर्च करना पड़ेगा। तो साइंटिस्ट लोग बहुत सारे लगे हुए हैं, रिसर्च कर रहे हैं, जिसके वजह से कुछ ना कुछ नए टेक्निक्स का इस्तेमाल कर सके। And last but not the least, सातवां जो प्रिंसिपल है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का, जो कि regulation and public awareness. Regulate करो, जो भी सरकार ने नियम बनाया, लॉ बनाया, रूल्स बनाया, उसको फॉलो करो। एंड साथ ही में जो पब्लिक है उनको बताओ कि अगर आपको लगता है कि आपके आजू बाजू वाला कोई कर रहा है, ये कि थैली लेके आ रहा है या फिर जमा कर रहा है, जो भी कर रहा है, तो उसको आप समझाओ, उसको गाइडेंस दो, उसको अवेयरनेस करो, ठीक है ना। उसको बताओ कि ये सब चीज़ यूज़ करना कितना ज़्यादा रिस्की होता है और कितना ज़्यादा नुकसानदायक होता है। ये सभी चीज़ आप बताओगे तो उनको अच्छे से समझ में आएगा, जिसके हेल्प से हमारा जो मकसद है कि हम सॉलिड वेस्ट को कंट्रोल कर सके, ये चीज़ पॉसिबल हो पाएगा। And last but not the least दोस्तों, एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपको बहुत ही मजा आएगा पढ़ने में, जो कि है टाइम फॉर द डिग्रेडेशन, यानी कि कौन से मटेरियल्स को कितना टाइम लगता है, कितना साल लग जाता है या फिर कितना टाइम लग रहा है डिग्रेड होने के लिए। तो इसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे, फिर आज का हमारा लेक्चर जो है खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो लास्ट स्लाइड है यहाँ पे। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे वेस्ट मटेरियल मैंने सिलेक्ट किए हैं कि, कि इसका कौन कौन से टाइप के वेस्ट मटेरियल है और कितना टाइम लगने वाला है उस नेचुरल डिग्रेडेशन के लिए, यानी कि नेचुरल तरीके से इसको अपने आप डिग्रेड होने में कितना समय लगता है वो हमने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो सबसे पहले बनाना पीलिंग, बनाना का जो छिलका होता है, केले का छिलका आप खा के फेंक देते हो, तो उसको खत्म होने में कितना टाइम लगेगा, लगभग तीन से चार हफ्ते लग जाएंगे, तब जाके वो ऑटोमेटिकली सड़ के खत्म हो जाएगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको खा के सड़ा के खत्म कर देंगे, ठीक है। उसके बाद क्लोथ्स, जो कपड़े होते हैं, कपड़े के बने हुए कोई भी चीज़ हो सकता है, आपका कपड़ा हो गया, पैंट शर्ट हो गया, कपड़े के बैग्स हो जाए, हर चीज़ जो कपड़े का बना होता है उसको लगभग एक महीना लग जाता है डिग्रेड होने में, खत्म होने के लिए। फिर उसकी बात करें वुलन मटेरियल, जो भी ऊन से बने होते हैं, ठीक है, जैसे स्वेटर वगैरह होते हैं आपके, वुलन मटेरियल्स जो होते हैं, ठीक है ना, स्वेटर हो गया, सॉक्स वगैरह हो गया, ये सभी चीज़ जो है लगभग एक साल लग जाएगा उसको ऑटोमेटिकली डिग्रेड होने में नेचुरल तरीके से। फिर वुड से बने हुए जो मटेरियल्स होते हैं, वुडन मटेरियल जिसको बोलते हैं, उसको दस से पंद्रह साल लग जाते हैं। सोचो दोस्तों, सोचने वाली बात है, लकड़ी का कुछ चीज़ दस से पंद्रह साल लग जाएगा उसको ऑटोमेटिकली डिग्रेड होने में नेचुरल तरीके से। फिर लेदर के आइटम्स जो होते हैं, चमड़े से बनने वाले जो आइटम्स होते हैं, आपके जूते हो गए, पर्स हो गया, बेल्ट हो गया, ये सब जो चीज़ें होती है <clears throat> उसको लगभग कितना लग जाते हैं, 40 से 50 साल लग जाते हैं, 40 टू 50 ईयर्स लग जाते हैं दोस्तों अपने आप डिग्रेड होने में। फिर एल्यूमिनियम कैंस जो होते हैं, आप जो लाइक कोल्ड ड्रिंक पीते हो, जो भी पीते हो दोस्तों, उसमें एल्यूमिनियम कैन से बना होता है। तो एल्यूमिनियम कैंस को लगभग 200 से 250 साल, बाप रे बाप दोस्तों, इतना सारा टाइम लग जाता है उसको डिग्रेड करने में। तो सोचो आप कुछ ड्रिंक पी रहे हो, कोई भी कोल्ड ड्रिंक पी रहे हो, एनर्जी ड्रिंक पी रहे हो, उसको पी के कैन को ऐसे कचरे में फेंक दिया, तो सोचो वो कचरे में जो आप जो उसका टिन फेंक रहे हो ना, जो कैन फेंक रहे हो ना, तो सोचो उसको 200 से 250 साल लग जाएगा अपने आप डिकम्पोज होने में। अगर उसको नॉर्मल गला के डिकम्पोज नहीं किया, नेचुरल तरीके से उसको डिकम्पोज होने के लिए छोड़ दिया गया, तो 250 साल तक लग जाएंगे उसको डिकम्पोज होने में। फिर नेक्स्ट है प्लास्टिक बैग्स, जो आपका थैली होता है, प्लास्टिक बैग से जितने भी चीज़ें बनी होती हैं, तो नॉर्मली सोचो दोस्तों, ये मैं खुद देख के हैरान हूँ, 10 लाख साल लग जाते हैं, 10 लाख ईयर्स लग जाते हैं उसको नेचुरल तरीके से डिकम्पोज होने में। तो बहुत बड़ा साल है ये दोस्तों, मतलब सोचो एक, एक युग जो होता है ना वो खत्म हो जाएगा और तब तक वो प्लास्टिक बैग, यानी कि अगर एक जस्ट एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ एज ए जोक के, जो एज ए जोक आप ले सकते हो, जोक के तौर पर ले सकते हो कि समझ लो 10 लाख साल पहले, यानी कि डायनासोर का ज़माना समझ लो, तो वहाँ पर अगर कुछ प्लास्टिक गिरा होगा तो वो प्लास्टिक आज के डेट में भी कहीं ना कहीं जमीन के अंदर दफन होगा एंड वो वहीं का वही होगा दोस्तों। तो आप सोच सकते हो ये कितना टाइम लेता है डिकम्पोज होने में। And last but not the least thermocol plates, यानी कि थर्माकोल से बनने वाले जो भी आर्टिकल्स होते हैं, प्लेट्स होते हैं, जो आप खाना खाते हो जिसमें प्लेट्स में थर्माकोल वाले जो शादी ब्याह में खाते हो, ये सभी चीज़ को भी डिकम्पोज होने में, यानी कि नेचुरल तरीके से डिग्रेड होने में इनफाइनाइट ड्यूरेशन लग जाता है। यानी कि दोस्तों ये कभी डिकम्पोज ही नहीं होता है, ठीक है ना। थर्माकोल अगर भगवान राम के ज़माने से भी अगर थर्माकोल होगा वो तो, तो होता नहीं था, ये हमने बनाया हुआ चीज़ है, थर्माकोल मैन मेड थिंग है, नेचुरल थिंग नहीं है। तो सोचो अगर वो टाइम से भी होता ना तो भी आज के रेट में कहीं ना कहीं मिलता हो। तो सोच सकते हो कि कितना इंपॉर्टेंट ये सब चीज़ था हमें जानना। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा एंड आपको पता चल गया होगा कि कौन सा मेटल का कितना ज़्यादा यहाँ पे टाइम लग जाता है डिग्रेड होने में नेचुरल तरीके से। क्लियर है दोस्तों? तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही था हमारा टॉपिक। यहाँ पे आखिरी साइड आ गया। Thank you so much for watching this video दोस्तों। एंड ये वीडियो आपको कैसा लगा है, हमारा अभी लेक्चर नंबर 3 खत्म हो गया है, बस एक लेक्चर और लेना है दोस्तों इस चैप्टर के अंदर। लेक्चर नंबर 4 आपके लिए जल्द से जल्द लेकर आने की कोशिश करूंगा, जिसमें फाइनली जो हमारा एक टॉपिक रह गया इस चैप्टर का, जिसका नाम है डिजास्टर मैनेजमेंट, जो कि इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होएगा, तो वो फटाफट से करा के आप लोग का ये चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो फाइनली आपका 9 चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे। तो पूरी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये चैप्टर्स एंड ये lecture video आपको बहुत ही अच्छा लगा है, और जैसा भी आपको लगा है दोस्तों प्लीज़ अपनी राय और सजेशन जरूर से हमें कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि हमें पता चलता है उस हिसाब से कि आपको क्या चीज़ डिमांड है, क्या चीज़ आपको चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा है, और अगर ये वीडियो पसंद आए दोस्तों, यूजफुल लगा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो एंड बता दो कि 9th स्टैंडर्ड का यहाँ पे बहुत ही प्रॉपर तरीके से फटाफट lecture vidoes आ रहे हैं, फटाफट से देखो, शेयर करो दोस्तों, मैक्सिमम पीपल तक शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.